ओम नमेशिवाय, हरहर महादेव, जैशिव शंभू दोस्तों आप सभी का आपकी अपने चैनल में बहुत स्वागत है आखिरकर क्या कारण है कि लोग हमसे जलते हैं हम तो कभी भी किसी व्यक्ति के बारे में बुरा नहीं सोचते हैं लेकिन फिर भी लोग हमसे शत्रुता पाल लेते हैं फिर भी लोग हमें पीट के पीछे वार करते हैं मतलब बार-बार हमारे काम बिगाड़ना चाहते हैं बार-बार वो हमें धोका देते हैं हमारे साथ चलकपट करते हैं बारे बारे में तरह तरह की बाते लोगों से करते हैं पर वास्तविक्ता में हमारा ऐसा कुछ है ही नहीं और हमने उनके बारे में इसी कुछ चीजे की ही नहीं लेकिन ये क्यों होता है और ऐसा एक बार नहीं हर बार हमें गलत समझा जाता है तो दोस्तों एसके पीछे कौन से गरह दोश्य होते हैं, इनके पीछे कौन सी चीजे हमारी लाइफ में हमें इस तरह की चीजे बार-बार होती है, वो सभी हम बाते आज इस वीडियो में करने वाले हैं, बस आप इस पूरे वीडियो को देखकर अपनी मदद कर लें, तो कि ये जो बाते में आपके साथ साजा क हम से करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप वाटसप पर अपोइटमेंट लेकर हम से बात कर सकते हैं, उसका फीज शुलक लाग होई दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर जो आपकी सबसे बड़ी गलती है, वो है दया, दया ही दुख का कारण ये बात बिलकुल सही ह लेकिन आपके साथ समस्या ये है कि हर एक व्यक्ति अपनी परिशानी आपके सामने आकर क्यों रोता है, क्योंकि आप मदद कर देते हैं, आपके मन में दया है, और ये दया बार बार होने से लोग आपका मिस्यूस करते हैं, और जब हम किसी बार नहीं कह देते हैं, या हमें व्यक्ति की बुराई करते हैं कि वो ऐसा वो ऐसी ये लोग अपनी तरह से बाते बनाकर आपके बारे में भी किसी दूसरे इंसान को बोल देते और आपके अच्छे खासे रिष्टों को खराब करते हैं तीसरे वो लोग जो आपसे बार-बार दन की मांग करते रहते हैं क्योंकि एक किसी भी व्यावार को खराब करते था है धन इसलिए मेरा निवेदन है कि जितना आउसर के धन का लेंदिन कम से कम रखे अपनी जीवन में और सबसे महत्पून बात वो लोग जो लोग किसी का भी अच्छा नहीं सोच सकते उन लोगों से दूरी बना कर रखे क्योंकि जो किसी का अच्छा नहीं सोच सकता तो दोस्तों यही कुछ कारण है जो लोग आपसे जलते हैं